हेलो फ्रेंड ये है एक्टिवा स्कूटर का सेल्फ रेंड एक्स जब भी हम सेल्फ लगाते हैं ये एंजिन को स्टार्ट करने में मदद करता है ये एक्टिवा में कीक जहां पर फिटिंग होती है उस कवर के अंदर फिटिंग होता है यहां पर आप देख सकते है जब ये खराब उने लगता है self लगने में दिक्कत होती है इसमें जो आगे का इस्टा है उसमें lock दिया गया है जो तूट जाता है या फिर cup जैसे washer दिये है जो तूट जाते है या फिर spring खराब हो जाती है तब ये problem होती है self नहीं लगता आखिरकार ये होता कैसे है तो फ्रेंड इसमें सेल्फ लगाने का तरीका लंबे समय यूज होने से खराब होना और मेंड प्रॉब्लम बेंडेक्स जहां पे फिटिंग होता है उसके आगे और पीशे के बूसिंग गिस जाने की वज़े से ये होता है आप ये देख सकते हो ये बूस है जो इसके अंदर फिटिंग होते है ये बूस घिस जाने की वज़े से बेंडेक्स फेस ड्राइव पर जुका रहता है जिसे आप सेल्फ चकर भी बोलते है और जब भी हम एंजिन स्टार्ट करते है तब फेस ड्राइव गूमती है और उसके वज़े से जो बेंडेक्स के आगे का हिस्सा है घिस जाने की वज़े से कट हो जाता है उसमें स्प्रिंग वासर सब घिसने की वज़े से तूट जाता है यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये बेंडेक्स है वो पूरा तूट गया है मैं आपको इसको खोलके दिखाता हूँ इसके अंदर कैसा मेकेनिजम होता है तो यहाँ पर यह लॉक निकाल के यह वासर जो पूरी तरह से घिस गया है स्प्रिंग सब खराब हो गए है आप देख सकते हो यहाँ पर अब फ्रेंड नया बेंडेक्स डालने से पहले हम इनके बूस चेक कर लेने चाहिए और फेस्ट्राइब टरच करती है या नहीं वो भी चेक कर लेना चाहिए अब हम इसमें नया बेंडेक्स डालते हैं मैं आपको इसको स्टार्ट करके भी दिखाने वाला हूँ आप देखेगा यह सेकंड के इससे में स्टार्ट हो जाएगा किस तरीके इसका मेकेनिजम काम करता है फ्रेंड यह जो स्टार्ट करके बताता हूँ इसका मेकेनिजम काम कैसे करता है तो फ्रेंड यहां पर पलक जपकते ही यह स्टार्ट लगेगा और यह जो स्टार्ट हो जाएगा और फ्रेंड देखिए यहां पर जो बेंडेक्स है उसका इससा आगे का इससा किस तरह से स्पीड में आगे आके स्टार्ट को खुमा देता है फ्रेंड प्रॉब्लम भी स्वाल हो गया है यह जो बेंडेक्स नया हमने डाला है उसके बुसिंग भी अंदर के कंप्लेट है जो यह फेस ड्राइव को टच नहीं होता अब हम इसको पैक कर देंगे फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा शेयर कीजेगा थैंक यू फॉर वाचिंग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में